Hello everyone, welcome to our channel. इस वीडियो में देखेंगे कक्षा आठ के विषय सामाजिक विज्ञान के अर्धवार्षिक मॉडल पेपर। यह पेपर जो है आपका बिल्कुल एग्जाम पैटर्न पर आधारित है और जो आपका अर्धवार्षिक पेपर होगा 2021-22 उसमें काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। तो स्टार्टिंग से लेके एंड तक कंप्लीट देखिएगा। अगर किसी क्वेश्चन में कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ सबसे पहले आपको मिलेंगे बहुवैकल्पिक प्रश्न जो कि 40 परसेंट दिए जाएंगे। आपके पेपर की 40 परसेंट जो क्वेश्चन है वो बहुवैकल्पिक क्वेश्चन होंगे, जो कि क्या होते हैं, जिनमें आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा, जिनके चार ऑप्शन दिए जाएंगे, आपको करेक्ट क्वेश्चन करेक्ट जो आंसर है वो टिक करना है और लिखना है। ठीक है, तो यहाँ फर्स्ट क्वेश्चन है, भारत के पहले गवर्नर जनरल थे James Rennell, Warren Hastings, Lord Mountbatten, Robert Clive. Answer click हो जाएगा आपका वॉरेन हेस्टिंग्स। ऑप्शन सेकंड जो है वो करेक्ट हो जाएगा। यहाँ ऑप्शन जो ऑप्शंस हैं वो करेक्ट कर लीजिएगा आप। सेकंड की जगह फर्स्ट हो जाएगा, थर्ड की जगह सेकंड हो जाएगा, फोर्थ की जगह थर्ड हो जाएगा, फिफ्थ की जगह फोर्थ हो जाएगा। सेकंड क्वेश्चन है, भारत के अंतिम वायसराय कौन थे? Warren Hastings, Lord Mountbatten, Robert Clive, James Mill. यहाँ आंसर करेक्ट हो जाएगा option second, Lord Mountbatten. Third question है, सरकारी दस्तावेज रिकॉर्ड्स कहाँ रखे जाते हैं? कार्यालय, अभिलेखाकर, अभिलेखागार, पुस्तकालय, इनमें से कोई नहीं। आंसर करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन सेकंड, अभिलेखागार में। फोर्थ क्वेश्चन है, 22 अक्टूबर सत्रह ईस्वी को बक्सर युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किसने किया? Robert Clive, Lord Cornwallis, William Bentinck, captain Munro. Captain Munro द्वारा जो है अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किया गया था। तो यहाँ ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। फिफ्थ क्वेश्चन है, सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी का युद्ध रॉबर्ट क्लाइव एवं किसके बीच लड़ा गया? आंसर करेक्ट हो जाएगा सिराजुद्दौला। ऑप्शन सेकंड करेक्ट हो जाएगा। ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, सिराजुद्दौला, ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स्थ है, बक्सर युद्ध कब हुआ? तो यहाँ आंसर हो जाएगा 22 अक्टूबर सत्रह ईस्वी में। ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। सेवेंथ क्वेश्चन है, नवीकरणीय संसाधन का उदाहरण निम्न में से कौन नहीं है? सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, कोयला, बायोगैस। यहाँ आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड, कोयला। एट्थ है, जल ग्रह किसे कहा जाता है? पृथ्वी, मंगल, शुक्र, बुध। आंसर करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, पृथ्वी।
नाइन्थ क्वेश्चन है, भारत में शिक्षा का अधिकार कानून कब से लागू हो गया? आंसर हो जाएगा एक अप्रैल 2010 को। ऑप्शन सेकंड करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेंथ क्वेश्चन, संविधान के निर्माण में कितना समय लगा था? आंसर हो जाएगा यहाँ दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन। ऑप्शन फ़र्स्ट करेक्ट हो जाएगा। इलेवेंथ क्वेश्चन है, हमारे संविधान की मुख्य विशेषता है? आंसर होगा समाजवाद, पंथ निरपेक्ष, लोकतंत्रात्मक और गणराज्य। हमारा जो संविधान है, हमारा जो भारत देश है, लोकतंत्रात्मक देश है, पंथ धर्म निरपेक्ष, पंथ धर्म निरपेक्ष, पंथ निरपेक्ष, ठीक है, गणराज्य है। तो यहाँ आंसर जो है, हमारा जो संविधान है वह भी कैसा है? समाजवाद है, पंथ निरपेक्ष है, लोकतंत्रात्मक है और गणराज्य है। तो यहाँ आंसर करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन सेकंड। ट्वेल्व क्वेश्चन है, शिक्षा किस सूची का विषय है? संघ, राज्य, समवर्ती, केंद्रीय। आंसर करेक्ट हो जाएगा समवर्ती। ऑप्शन थर्ड करेक्ट हो जाएगा। थर्टीन क्वेश्चन है, भारतीय संघ का सर्वोच्च पद है। राष्ट्रपति, मुख्य न्यायाधीश, प्रधानमंत्री, सेनाध्यक्ष। जो भारतीय संघ है उसका सर्वोच्च पद होता है राष्ट्रपति। ऑप्शन फ़र्स्ट करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टीन है, राष्ट्रपति का काल, कार्यकाल होता है कितने वर्षों का होता है राष्ट्रपति काल? पाँच वर्षों का। तो यहाँ ऑप्शन सेकंड करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्टीन है, भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे। बहुत इजी क्वेश्चन है, Pandit Jawaharlal Nehru. Option second correct हो जाएगा। सिक्सटीन क्वेश्चन है, चावल का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। चावल कहाँ पर सबसे ज़्यादा होता है? चीन में। ऑप्शन जो है आपका फोर्थ जो है ऑप्शन वो करेक्ट हो जाएगा। सेवनटीन क्वेश्चन है, विश्व में मक्का का सबसे बड़ा उत्पादक देश है संयुक्त राज्य अमेरिका। मक्का का जो सबसे बड़ा उत्पादक देश है वो कौन है? संयुक्त राज्य अमेरिका, यूएसए। ठीक है। एटीन क्वेश्चन है, संचार के साधन का एक उदाहरण है इंटरनेट, बिजली, मंदिर, नदी, इंटरनेट। ठीक है, संचार का उदाहरण है इंटरनेट। इंटरनेट के द्वारा हम एक दूसरे को मेल कर सकते हैं, तो ये संचार का एक उपकरण है, उदाहरण है। नाइनटीन क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रपति का चुनाव किस विधि से होता है? अप्रत्यक्ष आनुपातिक से। ठीक है, तो यहाँ प्रत्यक्ष रूप से नहीं होता है राष्ट्रपति का चुनाव, यहाँ होता है अप्रत्यक्ष रूप से। आंसर हो जाएगा आपका correct option fourth. Twenty question है, भारत में सोने का निक्षेप किस राज्य में पाया जाता है? सोने का निक्षेप पाया जाता है कर्नाटक राज्य में। ऑप्शन सेकंड करेक्ट हो जाएगा।
अब आ गए हैं आपकी अति लघुरात्मक प्रश्न, जो कि आपके प्रत्येक एक अंक का रहेगा। ट्वेंटी वन क्वेश्चन है, भारत में पुर्तगाली ठिकाना कहाँ था? आंसर हो जाएगा, भारत में पुर्तगाली ठिकाना गोवा में था। ट्वेंटी टू क्वेश्चन है, बंगाल में नील विद्रोह कब हुआ? सन अठारह सौ उनसाठ में एटीन फिफ्टी नाइन में। ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन है, बिरसा मुंडा के अनुयायी दो अन्य जनजातीय समूह के लिखिए, के नाम लिखिए। तो यहाँ दो अन्य जनजाति समूह के नाम हैं, संथाल, उरांव। ट्वेंटी फोर क्वेश्चन है, भारत में कितनी स्तरीय शासन व्यवस्था है? त्रिस्तरीय शासन व्यवस्था है। ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन है, राजस्थान में सबसे कम साक्षरता वाला जिला कौन सा है? सबसे कम साक्षरता वाला जिला है राजस्थान में जालोर। अब देखते हैं लघुत्तरात्मक प्रश्न 26 से 31, प्रत्येक दो अंक का है। बत्तीसवां जो क्वेश्चन है वो होगा आपका थर्ड अंक, तीन अंक का। ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन है, राजस्थान की वस्त्र नगरी किसे कहा जाता है और क्यों? आंसर लिखेंगे, भीलवाड़ा को राजस्थान की वस्त्र नगरी कहा जाता है क्योंकि वर्तमान में भीलवाड़ा राजस्थान का प्रमुख वस्त्र उत्पादक क्षेत्र है, इसलिए इसे राजस्थान का मैनचेस्टर भी कहा जाता है। ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन है, राजस्थान के प्रमुख पर्यटन स्थलों को कितने भागों में बांटा गया है? तो यहाँ तीन भागों में बांटा गया है पर्यटन स्थलों को, ऐतिहासिक, भौगोलिक और धार्मिक। एक इतिहास की दृष्टि से है, एक भूगोल की दृष्टि से है, जैसे जल, नदियाँ, तालाब, बावड़ी, और एक है धार्मिक दृष्टि से। धार्मिक जो स्थल हैं, धार्मिक जो सभी मंदिर वगैरह आते हैं वो सभी धार्मिक स्थलों में आ जाते हैं, जैसे पुष्कर मंदिर है, नाथद्वारा है। ट्वेंटी एट क्वेश्चन है, पांच मानव निर्मित संसाधनों की सूची बनाइए जिन्हें आप अपने चारों ओर देख सकते हैं। तो यहाँ आंसर हो जाएगा पांच मानव निर्मित संसाधन हैं, वाहन, पुल, सड़क, मशीनें, रेलवे। मानव निर्मित हैं ये सभी। और ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन है, भूमि निम्नीकरण के दो कारण लिखिए। भूमि जो निम्नीकरण है उसकी दो कारण है, कृषि संबंधी गतिविधियां, निर्माण संबंधी गतिविधियां। थर्टी क्वेश्चन है, संविधान के अनुसार राजस्थान के कितने अंग हैं? संविधान के अनुसार राजस्थान के तीन अंग हैं, विधायिका, कार्यपालिका, का, न्यायपालिका। थर्टी वन क्वेश्चन है, सही मिलान कीजिए। ए और ब से हमें क्या करना है? सही मिलान करना है सन के अकॉर्डिंग। तो यहाँ सबसे पहले है जलियांवाला बाग हत्याकांड, जो कि कब हुआ? 1919 में, 1919 में। औपनिवेशिक राजद्रोह एक्ट, जो कि कब हुआ? 1870 में।
हिंदू उत्तराधिकार संशोधन कानून जो कि कब हुआ? 2005 में। घरेलू हिंसा महिला सुरक्षा कानून जो कि कब लागू हुआ? 2006 में। तो इस तरह से हमने मिलान किया है सही। और 32 क्वेश्चन है, बिरसा आंदोलन के क्या राजनीतिक उद्देश्य थे? ये तीन अंक का क्वेश्चन है आपका। बिरसा आंदोलन के राजनीतिक उद्देश्य हैं बिरसा मिशन महाजनों, हिंदू जमींदारों तथा सरकार को अपने क्षेत्र से बाहर निकाल देना चाहता था। वह नहीं चाहता था कि अंग्रेज अधिकारी वहां रहें। सेकंड है, इस आंदोलन का उद्देश्य बिरसा के नेतृत्व में मुंडा राज स्थापित करना था। अब देखते हैं दीर्घ उत्तरात्मक प्रश्न, जो कि प्रत्येक प्रश्न पांच अंक का है। थर्टी थर्ड क्वेश्चन है, थर्टी थ्री क्वेश्चन है, स्थायी बंदोबस्त के मुख्य पहलुओं का वर्णन कीजिए। यहाँ आप बताएंगे स्थायी जो बंदोबस्त है उसके मुख्य पहलू, उनका वर्णन करेंगे। और थर्टी फोर क्वेश्चन है आपका, सब्सिडरी अलायंस सहायक संधि व्यवस्था की व्याख्या कीजिए। तो यहाँ आपको सब्सिडरी अलायंस यानी सहायक संधि व्यवस्था की व्याख्या करनी है। तो ये दोनों प्रश्न आप स्वयं करें। अगर आपको इन दोनों ही प्रश्नों में से किसी क्वेश्चन में कोई डाउट रहता है तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो ये था आपका कक्षा आठ के विषय सामाजिक विज्ञान का कंप्लीट मॉडल पेपर, जो कि आपके बिल्कुल एग्जाम पैटर्न पर आधारित है। उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन समझ आए होंगे, समझे होंगे। तो आप इन्हें याद करिए और अपना मॉडल पेपर से अपना जो आकलन है वो भी करिए। इसी तरह हम आपकी क्लास से रिलेटेड और भी इम्पोर्टेंट वीडियोस लाते रहेंगे। तो जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।